तो दोस्तों हमें ये तो पता है अगर 2024 का रॉयल रंबल गुंथर या फिर best in the world CM Punk जीतते हैं तो वो डेफिनेटली चैलेंज ठोकने वाले हैं वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन यानी कि सेथ रॉलिंस को। लेकिन दोस्तों ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को कौन चैलेंज ठोकेगा for the undisputed champion at WrestleMania? तो चलिए बताता हूँ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है RJ और आप देख रहे हो RJ Wrestling Fans. तो दोस्तों ध्यान से सुनिए मेरी बात को। CM Punk Gunther Royal Rumble जीत गए, ये तो हमें पता है कि वो सेथ रॉलिंस को चैलेंज ठोकेंगे, लेकिन तीन ऐसे बंदे हैं जिन्होंने रॉयल रंबल जीत लिया तो definitely tribal chief Roman Reigns को चैलेंज ठोक सकते हैं। तो नंबर वन पर आते हैं L A Knight. L A Knight का सामना हो चुका था क्राउन ज्वेल के अंदर रोमन रेंस के against for the undisputed championship के लिए, और उस मैच के अंदर बुरी तरीके से रोमन रेंस ने हराया था। लेकिन एक बार फिर से एल ए नाइट के पास चांस है, अगर वो 2024 का रॉयल रंबल जीतते हैं तो एक बार फिर से वो चैलेंज ठोक सकते हैं फॉर द रेसलमेनिया नाइट 2 के मेन इवेंट के लिए। अगर उनकी किस्मत अच्छी रही तो वो ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को हरा के अनडिस्प्यूटेड चैंपियन भी बन सकते हैं। नंबर टू पर आते हैं Cody Rhodes. Cody Rhodes WrestleMania के अंदर एक बार फिर से फेस कर सकते हैं रोमन रेंस को, लेकिन उनको एक बार फिर से रॉयल रंबल जीतना पड़ेगा 2024 का। पिछले साल का रॉयल रंबल उन्होंने जीता था, पिछले साल की रेसलमेनिया में मेन इवेंट भी किया था, लेकिन उस मैच के अंदर भी वो कुछ कर नहीं पाए। ट्राइबल चीफ और सोलो सिकोआ की मदद से रोमन रेंस ने हरा दिया था कोडी रोड्स को और अपनी सक्सेसफुली अपनी अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप को भी रिटेन किया था। लेकिन इस बार इतिहास दोहराया नहीं जा सकता, इतिहास बदला जा सकता है। अगर कोडी रोड्स के अंदर दम है, अगर वो जीतते हैं रॉयल रंबल तो एक बार फिर से वो रेसलमेनिया के अंदर रोमन रेंस को फेस करके रोमन रेंस को हरा के new undisputed universal heavyweight champion बन सकते हैं। अब बात करते हैं नंबर वन के बारे में। नंबर वन पर आते हैं the people's champ the Rock. कई रेसलमेनिया के अंदर ये मैच होने वाला था, रेसलमेनिया 38 और रेसलमेनिया 39, लेकिन रॉक के शेड्यूल के कारण ये मैच नहीं हो पाया। लेकिन किंतु परंतु ये मैच हो सकता है WrestleMania 40 के अंदर for the undisputed universal heavyweight championship के लिए, मगर द रॉक को रॉयल रंबल जीतना पड़ेगा 2024 का। उसके बाद ही वो ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को चैलेंज हो सकते हैं for the undisputed universal heavyweight champion. अगर वो मैच मिल गया तो द रॉक हरा देंगे रोमन रेंस को रेसलमेनिया नाइट 2 के अंदर और वो बन जाएंगे the undisputed universal heavyweight champion. लेकिन क्या इतना आसान है ट्राइबल चीफ रोमन रेंस को हराना? इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तो दोस्तों ये वीडियो बस ये तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।